रोजब्रज में हुआ और ग्वालों का तोहार और इंद्रदेब पूजन चले वहां सभी नर्वनाई इधर एक दिन भगवान खनहया ने देखा कि शबग्वाल बाल जो थे वो कूड़ी पकवान ले जा रहे हैं और इंद्रदेब की पूजा कर रहे हैं कोई प्राथना का रहा हैं श्याम सुन्दर मन में एक बात गुंजी गई कौनसी क्या भगवान कनहया सोच रहे हैं कि मोहतने सोचा गवालों को और कुछ असल तत्व का ज्यान नहीं और अधीगत चले जा रहे हैं दच्चे पत की पर ही जा रहे हैं कि अभी शाहिद गवालों को इतना ज्यान नहीं हैं और क्या हुआ बंधुओं मुझे को दूसरे पहाने से में तका मार्ण रगना नहीं हैं जाया की अंधी रहा थे हैं जत्ती और अले जाना हैं याद रखना मेरे भाईयों आज भगवान कन्हिया मन में विचार कर रहे हैं कि शायद गालों को इतना ज्यान नहीं हैं इसलिए ये इंद्र की प्रात्ना कर रहे हैं उनके गीत का रहे हैं तो भगवान कन्हिया मन में विचार कर रहे हैं कि आज हमें मैया से पूछना चाहिए भगवान कन्हिया मैया ये शोदा के पास में जाकर के बोले हैं कि मैया हमें एक बात बताओ क्या कि मैया यहां आज नया उत्षब और किस लिए मनाया जाता है किसके स्वागत सदकारों का दा मानता जाता है मैया यहां आज नया उत्षब और किस लिए मनाया जाता है किसके स्वागत सदकारों का दा मानता जाता है और क्या बोले भद्वान गन्हिया यह दरे तरे कैसा जिकिये किस लिए ग्वाल नीकाती है इन सौत भावते भरे हुए की तोंते किजे दिखाती है याद रखना बंद्वो आज भगवान कन्हिया मैया यह शोदा के पास ने गए है और जब आप दिया है कि मैया यह शोदा आज ये हर घर में इतने मीठे मीठे पकवान वनने हैं ये किस लिए कोई तिवहार है बंद्वो मैया यह शोदा तो नहीं बोली हुआ क्या यह सुदा तो चुप हो रही और बोले बाबानंद तुम्हें नहीं मालूम है और बेटा याद अधुचंद बंद्वो भर मैया तो चुप हो गई लेकिन उसी समय बाबानंद ने जबाब दिया कि बेटा और क्या बोले हैं बाबानंद कि जिसके हाथों में हम सब का क्या जबाब दिया भगवान कनहिया को बाबानंद ने कि जिसके हाथों में हम सब का आजीवन पालन पोसण है उस्चु कार्थिक ख्रेष्ण चकुर्दस गोवन इंद्र देब का मूझन है उस्चु कार्थिक ख्रेष्ण चकुर्दस गोवन इंद्र देब का मूझन है नंद बाबा ने जबाब दिया है कि बेटा क्रेष्ण ये तिहार हरशाल मनाया जाता है जिसके हादों में हमारा जीवन है उन इंद्र देब के लिए ये गोपिया और गौल गीत गा रहे हैं बंधों भगवान कनहिया ने जबाब दिया कि बाबा आप लोग इंद्र देब की पूजा क्यों करते हैं तो भगवान कनहिया को बाबा नंद ने जवाब दिया कि बेटा इंद्र देठ की पूजा हम इसलिए करते हैं क्योंकि वो जल्की वर्षा करते हैं और जब जल्की वर्षा होती हैं तो हमारी फसने उगती हैं हरी हरी घासुतपन होती है और जिसमें गाए बच्छा सभी चरते हैं लाला और क्या जबाब दिया कि जो मेधों को आग्या देकर और पठ़बी पर जली परसाते हैं जो रिद्धी सित्यू पचातर के अपना धन्हाने बढ़ाते हैं और जबादिया प्रजबासी उन्हें मनाने को उन्हें सब हरसाल मनाते हैं तो लगविया चना करते हैं ये सितातर रखते दिधाते हैं जब आप दिया है बाबानान्जने की लाला क्रेश्ट इंद्र देव की जब हम लोग पूजा करते हैं तो वो खुश हो करके बर्षा करते हैं जब आतिया की जब बर्षा होती हैं तो हरी-हरी घाज़ उत्वन्ड होती हैि बंधूँ इतने सुनने के बाद में बाबानंदके भगवानrat करकर के खड़े हो गए हैं भगवान गश्या मूम ओर कर क्यों खड़े हो गए अ बबाब नद नन्द ने जब आप d bitchab under Oh तब भगवान कनOkay और नन्द को जबत दिया कि बाबा epid So यह और आज जोनों कौण सी बात और जोने। भगवान कन frosting के बाबा नन्द को कि सुनें बाबा कि भैंगत की दुनिया भjungला भुलय ताम मैं भुलानी बेड़ेंगी दुनिया भूला भूलाई आलमे भूलाई जब आप दिया बाबा ये दुनिया हमारी स्वार को बरी हो जोदी है इजे असली तत्र का ज्यान ही नहीं है और क्रासंधातर के दोले हैं भगवान का दिया बाबा नन्त को अर्मुक्त मिले जो लाम नाम का उस पर प्यांगे उठाबे अर्मुक्त मिले जो लाम नाम का उस पर प्यांगे उठाबे और ज़ाई नहीं बाबा, क्या जबाप्ति भग्वान कद्रिया ने हार अपने जड़ मरिने मसान पर, चंदर भूल चड़ा में पेठंगी दुनिया, भूला भूलाई अनके भूलाई और क्या बोले हैं धन्वान कद्रिया अरिशा अच्छात मन मूर्थी ब्राम्ह तजबाने मसान पर, चंदर भी भूलाई अच्छात मन मूर्थी ब्राम्ह तजबाने मसान पर, चंदर भी प्राम्ह पिश्डु महन जाने उजनत की देभी बेठंगी दुनिया भूलाई अनके भूलाई अनके भूलाई और क्या बोले अरि दुखिया भाई पानी माझे लाधी लेके धावे अरे तुखिया भाई माझे लाधी लेके धावे अर भी दुनाने अप जीते की अर मरे पेशा धुकरावे बेठंगी दुखिया भूलाई अनके भूलाई अनके भूलाई अर धन्य धन्य ए जीत रन्दा पर सब एक भाई लगाए भंग्य धन्य ए जीत रन्दा पर सब एक भाई लगाए आप पेड तंकर पत्थर भी अहां तेप तह लाए बेठंगी दुखिया भूलाई अनके भूलाई अनके भूलाई और ये बात सच है बंधों भगवान कनहया ने बाबा को जबाब दिया कि बाबा ये दुनिया पाखंड की पूजा करती है इसे असली पद का ग्यान ही नहीं है बंधों एक बात यादा गई तो मैं बता दूँ आप लोगों को कि हमारे हिंदुस्तान में पता नहीं सालों से कितने वर्सों से ये प्रथा चली आती है कि अगर बाप ने नीम पूजा तो बेटा भी नीम को पूजने के लिए चल दे लेकिन कभी विचार किया कि ये नीम क्यों पूजा जाता है विचार कभी नहीं किया लेकिन नीम पूज रहे हैं एक बंदो एक दे की बात बता में हूँ